हेलो दोस्तों तो मैंने पिछले वीडियो के अंदर आपको क्वेश्चन दिया था ये वाला तो मुझे उम्मीद है कि आप सबने इस क्वेश्चन को अच्छी तरह से सॉल्व किया होगा। सॉल्व किया है तो आंसर भी आ गया होगा, ठीक। जिसने अच्छी तरह से समझा था उसके आंसर आ गया, जिसने सम, जिसने नहीं समझा तो कोई बात नहीं, थोड़ी बहुत गलती हो गई होगी। अगर गलती होगी तभी तो कुछ सीखेंगे, ठीक है। तो पिछली वीडियो के अंदर कुछ बच्चे बोल रहे थे कि सर अगर मान लो किसी संख्या के अंदर Hcf कॉमन ही ना हो, मतलब पहले दो कॉमन आ रहा था, तीन आ रहा था, चार आ रहा था, जो भी आ रहा था, अगर वो कॉमन नहीं आए तो क्या करेंगे अपन? तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप मेरे से पढ़ रहे हो तो मैं पूरा पढ़ा के रहूँगा, ठीक है। तो चलो आज वो क्वेश्चन भी देखते हैं, ठीक है। चलो क्वेश्चन पढ़ो। सबसे पहले एलसीएम निकालना है, किसका? दो बटे तीन कोमा चार बटे पाँच कोमा आठ बटे सात, ठीक है। अब क्या करते हैं अपन, सबसे पहले लिखते हैं ये संख्या कौन सी है, भिन्न वाली, तो भिन्न संख्याओं का एलसीएम, ठीक है, यहाँ तक कंप्लीट। अब ये सूत्र क्या होता है, मतलब फॉर्मूला होता है अंशों का एलसीएम। सबसे पहले ऊपर वाली संख्या है, मतलब अंश इनको बोलते हैं ना, बट्टे वाली, बट्टे के ऊपर वाली को, तो अंशों का एलसीएम बटे हरों का Hcf, नीचे वाली संख्याओं का Hcf करना है, ठीक है। तो अब यहाँ पे लिख दिया मैंने एलसीएम, ऐसे लिखना है आपको कॉपी के अंदर, तभी नंबर मिलेंगे, ऐसे नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो एलसीएम ब्रैकेट दो चार आठ ब्रैकेट, ठीक है, बटे Hcf ब्रैकेट तीन कोमा पाँच कोमा सात, ठीक है, ब्रैकेट आ गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, एलसीएम करेंगे अब, ठीक है। चलो चलते हैं आगे। अब देखो इसमें एलसीएम दो चार और आठ का करना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इन संख्या को लिखेंगे दो चार आठ। तो दो का डिवाइड करेंगे, मतलब छोटी से छोटी संख्या दो ही है, तो दो को लिख दिया। दो के टेबल में दो एक बार आता है, कोमा दो के टेबल में चार दो बार आता है, कोमा आठ कितने बार आता है, चार बार, ठीक है। अगर एलसीएम और Hcf अभी भी जिसकी समझ में नहीं आ रहा है तो पिछले वीडियो पूरे देखो, फिर अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, फिर से दो, दो, एक कोमा एक, इसमें एक बार, ठीक है, इसमें दो बार, फिर से दो लेंगे तो एक कोमा एक कोमा एक, कुल मिला के हमें क्या करना था, एक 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 लाना था, ठीक है। अब क्या करेंगे, इन गुणनखंड आए जिनको गुणा करके लिखेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे दो गुणा दो गुणा दो बराबर आठ होता है, मतलब दो दूनी चार, चार दूनी आठ, ठीक है। अच्छी तरह से समझ में आ गया। अब आगे चलते हैं Hcf पर। चलो चलो Hcf देखते हैं। तो क्या क्या है Hcf के अंदर, तीन पाँच सात, ठीक है। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, इन दोनों को लिखेंगे। इनमें बड़ी कौन सी है, पाँच, पाँच को अंदर लिख देंगे, ठीक है। और जो भी है छोटी संख्या उसको बाहर लिख देंगे, ये तीन। अब क्या करते हैं, तीन की टेबल बोलो एक बार, दो बार बोलेंगे तो छः आएगा, ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, इसलिए एक बार बोला है। तो यहाँ पे आएगा तीन माइनस पाँच में से तीन गया तो दो। अब क्या करते हैं, मतलब शेषफल जीरो नहीं आया तो अस्सी भी नहीं आया यहाँ पे, ठीक है। अब क्या करते हैं कि जो भी भागफल था पहले वाला उसको यहाँ पे लिख देते हैं बीच में, तो यहाँ पे तीन आ जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब दो का डिवाइड करेंगे वापस तो एक बार ही होगा, दो बार करेंगे तो चार चार आ जाएगा, तो चार से छोटा है ये, तो हमें छोटी लेनी है संख्या, तो दो लेंगे, ठीक है, एक बार आ गया, ठीक है, माइनस एक। अब अभी भी शेषफल जीरो नहीं आया तो और आगे करेंगे, जब तक शेषफल जीरो नहीं आएगा तब तक करते रहेंगे, ठीक है। तो फिर क्या करते हैं, इस अगले वाले भागफल को लिखते हैं, तो दो आ गया, तो एक की टेबल में दो कितनी बार आता है, दो बार, यहाँ पे दो लिख दो और ये दो आ गया, माइनस जीरो जीरो, ठीक है, शेषफल जीरो आ गया, तो इन दोनों का Hcf क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक, ठीक है। अब तीसरी संख्या भी है, तीसरी संख्या क्या है, सात, उसके अंदर क्या करना है, जो लास्ट भागफल आया था उसका ही भाग देंगे, तो सात लिखो पहले, सात लिख दिया। अब किसका डिवाइड करेंगे, इसका करेंगे एक का, जो अंतिम आया था भागफल उसका, तो सात बार बोलेंगे टेबल तो आ जाएगा, ठीक है, सात माइनस जीरो आ गया, ठीक है, समझ में आ गया। अब ऐसे भी कितना आ गया, एक आ गया, मतलब अंतिम भागफल, तो एक आ जाएगा यहाँ पे Hcf. अब लास्ट में लिखेंगे अपन भिन्न संख्याओं का Lcm. तो चलो आगे चलते हैं। अब देखो यहाँ पे Lcm क्या आया था, मतलब भिन्न संख्याओं का Lcm बराबर क्या होता है, अंशों का Lcm कितना है आठ और हरों का Hcf एक, ठीक है, ये रहा, तो ये आंसर आ जाएगा आठ आ जाएगा डिवाइड करेंगे तो।
अब Hcf निकालेंगे इसी का, इसी क्वेश्चन का, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अब अब उसी क्वेश्चन का Hcf निकालेंगे तो क्वेश्चन पढ़ो, Hcf दो बटे तीन, चार बटे पाँच, आठ बटे सात का, ठीक है। तो क्या लिखते हैं, भिन्न संख्याओं का Hcf. अब कुछ बच्चों को तो ये भी समझ में नहीं आएगा कि भिन्न संख्या क्या होती है। बेटा ये बट्टे में है ना, इनको भिन्न संख्या बोलते हैं, ठीक है। अब सूत्र क्या होता है, अंशों का Hcf बटे हरों का एलसीएम, ठीक है। इसके अंदर उल्टा है, ठीक है। तो Hcf दो चार आठ बटे एलसीएम तीन पाँच सात का, ठीक है। अब Hcf पे चलते हैं, ठीक है। ये रहा Hcf, चलो चलते हैं आगे। Hcf देखो, अब सबसे पहले क्या करते हैं, इन दोनों में से बड़ी वाली संख्या को बीच में और छोटी को बाहर लिखते हैं। तो दो के टेबल में चार कितनी बार आता है, दो बार आता है, तो चार लिख दिया, मतलब फोर, तो जीरो आ गया शेष पर। तो इन दोनों का Hcf क्या आ गया, दो आ गया। अब जो Hcf आया उसका डिवाइड तीसरी संख्या में करेंगे। तीसरी संख्या क्या है, आठ, तो इसको लिख दो यहाँ पे डिवाइड के अंदर, इसका ही करेंगे डिवाइड, ठीक है। तो चार बार टेबल बोलेंगे ना तो आठ आ जाएगा, ठीक है। तो आठ में से आठ गया तो जीरो आ जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया। अब आगे चलते हैं। तो Hcf क्या आ गया, अंतिम भागफल क्या है, दो, ये Hcf आ गया, ठीक है। अब एलसीएम निकालेंगे, चलो आगे चलते हैं। अब एलसीएम देखो, अब एलसीएम क्या है, तीन पाँच और सात का, ठीक है। तो सबसे पहले क्या क्या करेंगे, लिखेंगे इनको तीन कॉमा पाँच कॉमा सात। तो अब छोटी से छोटी संख्या क्या है, तीन है, तो तीन को लिख दो। इसमें दो तो नहीं है, ठीक है ना, दो का डिवाइड नहीं होगा इसलिए दो नहीं लिखा, ठीक है। तो लिस्ट वैल्यू क्या है, तीन ही है छोटी से छोटी, तो तीन का तीन में एक बार डिवाइड, पाँच को ऐसा कैसा लिख देंगे, सात को भी ऐसा कैसा। अब छोटी संख्या क्या है, पाँच और सात में से पाँच है तो पाँच को लिख दिया, एक ऐसा कैसा, एक सात। अब सात की टेबल बोलो, एक एक एक, आ गया, ठीक। अब इन तीनों को गुणा करो, तो गुणा करेंगे तो तीन गुणा पाँच गुणा सात बराबर कितना आ जाएगा, गुणा करो इनको, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह साते एक सौ पाँच आ जाएगा, ठीक है, एक सौ पाँच।
ठीक है, एक सौ पाँच आ गया। अब क्या करेंगे? भिन्न संख्याओं का Lcm निकालेंगे। चलो आगे देखते हैं। अब देखो भिन्न संख्याओं का Hcf बराबर क्या आएगा? अंशों का Hcf कितना आया था? दो बटे हरों का Lcm एक सौ पाँच आया था। तो ये आंसर आ गया, आंसर आ गया, ठीक है। अब वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, ठीक है, धन्यवाद। अब आइए क्वेश्चन देखते हैं एक और। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करना, ठीक है, धन्यवाद।